And then, the voters delight. Polling stations इस तरीके के मिलने चाहिए, जिसमें ये सभी चीज़े आपको मिलें. Then, how would we ensure that it is also inclusive? Inclusive in the sense, 85 प्लस जितने voters हैं, उनके हम घर जाके बोट लेने के लिए तियार है. Nomination से पहले, सब के घर में हम Form 12-D पहुचाएंगे. देश के कुछ हिस्से में घर से बोटिंग हो चुकी है Assembly Elections में, कुछ राज्यों में अभी नहीं हुई है. अब इस बार पूरे देश में पहली बार ये विवस्ता एक साथ लागू होगी, कि जो 85 वर्ष से उपर के मद दाता हैं, जो persons with disability हैं, 40 years, 40% से ज़्यादा की जिनको disability है, वो सब के पास हम form पहुचाएंगे. अगर वो ये opt करेंगे, कि वो बूत पर नहीं आना चाहते, घर से करना चाहते, तो हम घर में जाएंगे, एक आदमी का बोट लेने घर में जाएंगे. हाना कि हमारा तजरुबा ये है कि जादर तर लोग उस एच के बूत पर आना चाहते हैं, because they have consistently been part of our, part of our democracy. उनको volunteers और wheelchair की सुविदा वहाँ उपलब्द रहे. Now, जब ये बूत बनाए, तो हमने अपने personnel को, जो teams हैं, उनको बहुत अच्छे से train करके तयार किया है. They are sentinels of democracy. I mean, हमारे जितने employees हैं, वो सब तयार रहेंगे इस बात के लिए, कि that, wherever it takes, they will walk an extra mile, so that voters don't have two miles. पहाल के बरफ में भी जाएंगे, जंगल में भी जाएंगे, नदी में भी जाएंगे, घोड़े पर भी जाएंगे, काट के बिज़ पर भी जाएंगे, हलिकॉप्टर से भी जाएंगे, हाती से भी जाएंगे, बरफ में भी चलेंगे, मियूल से भी जाएंगे. सिर्फ हर जगे पहुँचेंगे इसलिए ताकि बोटर अपना बोट दे सकें मैं इसी करम में आगे थोड़ी अर्वन अपैथी की भी बात करूँगा हम इतनी जब मेहनत करते हैं जाने में हम देखते हैं जहां घर के नीचे पूथ है महाँ पे बहुत सारे लोग बोट देने नहीं आते यह उनके लिए भी एक उधारन है कि वो यह समझें कि बोट देना कितना जरूरी है अगर हम दस लोगों के लिए पांच लोगों के लिए बोट बना के इतनी महनत से जा सकते हैं तो आप घर के नीचे उतर के जो दो किलो मिटर के रेडियस में आपके पास बूट है उसमें बोट देने जरूर आएं फ्रेंट्स, वी अर अलसो वेरी कॉंशियस अबाउट दी सस्टेनिबिल एलेक्शन्स ऐस अवर रिस्पॉन्सिबिलिटी तोड़्स दी एन्वार्मेंट तो एन्वार्मेंटली सस्टेनिबिल एलेक्शन्स हो इसके लिए भी हमने इसके लिए भी हमने डिरेक्शन्स अपने एलेक्शन मशिनरी को दी है वेस्ट मैनेजमेंट किसी भी पोलिंग स्टेशन पे पोलिंग के बाद में दिखाई नहीं देना चाहिए आप उसको collect करें, disposal करें और teams के साथ में send them to various disposal it's part of the material arrangement minimal use paper का करें maximum हमारी e-books लागू हैं, आप कभी भी हमारी website पर देख सकते हैं हर subject पर e-book है more and more carbon footprints को हम कम से कम किस तरह से कर सकते हैं recycling, more and more less and less paperwork all that is what is our commitment to the environment. We are also greatly leveraging technology in three verticals for the help of the voter, for the help of the election management agencies machinery and also for the political parties and candidates कोई भी वोटर पूरे देश में उसका epic number से बूत कहां है, उसका epic download करना है if he has a mobile number seeded, he can download his or her mobile कोई भी बी बीलो के बारे में कोई जानकारी लेनी है, one can go to the voter help line head. You can know about what kind of a candidate you have in your constituency who are contesting. So there is an application called know your candidate. तो उसका एकि कोई किक्रिमिनल बेक्डि़ून तो नहीं है, उसके खिलाफ में केसिस तो नहीं है, उनके क्या असेट्स हैं, क्या लैबिलिटीज हैं, ये सारी चीजें, के वाई सी के एप्लीकेशन में बोटर्स को देखने का अधिकार हैं, उनको मिलेंगी. और जिसकी का बेक्रिम्नल रिकॉड है, किसी भी कैंडि़ेट का, उसको तीन बार निउस पेपर्स में देना पड़े गा, अप बेना पड़े गा, अब पोलिटिकल पार्टी को भी ये बताना पड़ेगा, कि आपको उस सी क्रिम्नल गेड़ेट बेक्राइं के खड़ा करना पड़ा, तो कोई भी शिकायत अगर किसी सिटीजन को किसी बोटर को करनी है कहीं पर भी कहीं पर भी कोई पैसा बाटने का केस है फ्रीबी बाटने का केस है अक्सेस केंपेनिंग का केस है आप कहाँ पर खड़े हैं यह हम अपने से आपकी मोबाइल की लोकेशन से समझ लेंगे और आपको सौ मिनट के अंदर अपनी टीम बेच कर जो आपकी शिकायत है उसका निराकरन हम आपको करने देंगे फ्रेंट इस सारी चीज़ को करने में हमारे साबने कुछ चैलेंजेस भी है मैं आँ आपके सामने उन चैलेंजेस की भी चर्चा करना ह possibilities करना चाता हूँ और यह भी बताने चाता हूँ कि इसको हम कैसे ठीक करेंगे तो मेंडली चार चैलेंजेस हमारे पास है four M's muscle, money, misinformation and MCC violations. Essentially चार किसम के broad जो हमारे process हैं और इसी के संदर्व में पूरा जो process अब आस्टे शुरू होगा और जब तक चुनाव खतम होगा तो election commission का अधिकान समय इनी चार चीजों में लगने वाला है कि how to control muscle power, how to control money power, how to control the menace of misinformation and how to control the violations done or at least to be done under MCC. So coming to the muscle, muscle power को control करने के लिए adequate number of CAPF would be deployed. 24-7 एक नया प्रयोग हम इस बार कर रहे हैं, we are establishing हम बिल्कुल determined नहीं इस बार muscle power को कम करने के लिए. चुनावों में हिंसा का कोई स्थान होना नहीं चाहिए और blood बात बिल्कुल नहीं होना चाहिए. जहां भी हिंसा बची है, चाहें वो pre-poll हो, चाहें वो during campaigning हो, चाहें वो post-poll हो. वी आर कमिटेट टू, kind of be very very alive to this situation. और जो भी हमें सक्ती से करना होगा, इसके लिए हम करेंगे ताकि ये प्रोवीजन ना रहें. हर डिस्टिक्ट में एक control room बनाये गया जो दिन, उसमें पांच किसम के feats होंगे. TV, social media, webcasting which is on the booths, 1950 की line जिससे शिकायत आती है, and grievance's portal. So, one senior officer would be available in the control rooms in every district to look at these five feats. जहां से भी, और सी विजिल, 60 सी विजिल, जहां से भी कोई शिकायत मिलेगी, उस पर सक्त कारवाई की जाएगी. Everywhere across the country, हमने बड़ी सक्त ताकित दिये कि डिस्टिक्ट मेजिस्टेट्स, SSP's, अपने एरिया में हिंसा को ना होने दें. जितने non-available warrants आज की डेट में हैं, पुलिस उनको already हमारी विजिस्ट के साथ साथ almost execute कर सकी है, कर चुकी है, कर रही है. साथी जितने history cheaters हैं, उनको भी बहुत तेजी से देख रही है. There is also a network of checkposts which have been set up in the international border, in the interstate border, and on the notes from where some kinds of irregular illegal goods can move across the states. In some international borders, there is also a drone-based checking which will happen. We are fully committed that हिंसा का कहीं को इप्योग नहीं होना चाहिए. हमने district में से states को बहुत सक्त हिजायद दिये, कि जितने लोग तीन साल से उपर हैं, उन सब को आप बदल दीजे पहले. और accountability starts from the head of the district not below. ये उनका काम है कि जो नीचे हैं वो उनको देखें. किसी भी process में volunteers और contractual staff किसी भी state ने लगाएं, वो इस्तमाल नहीं होंगे. बहुत सारी states ने temporary volunteers और contractual staff को लगा के रखा हैं. वो किसी भी stage में इस्तमाल नहीं होंगे. डबल voting, impersonation की भी शिकायत आती है. बहुत सक्ष इदायद दी गई है कि अगर impersonation के cases आएं, तो RP Act की section में उनके खिलाफ action लें. साथियो, बहुत ही determination के साथ हम हिंसा मुप्त चुनाओ देना चाहते हैं. चुनाओ में हिंसा की कतई गुनजाईश नहीं है. राश्टपती महत्मा गांदी जी ने कहा था, मैं हिंसा कब रोट करता हूँ, क्योंकि उससे पाया हुआ समधान बहुत कम वक्त के लिए होता है, और उससे पैदा हुई नफरत हमेशा के लिए. Only peace is everlasting, violence doesn't solve anything. We will request everyone, all political parties, all candidates, that they must be very, very, very cautious of this point. We will be ruthless if anywhere the violence happens.